कल रात को मेरे पास एक बहुत ही बड़े यूट्यूबर के मैनेजर का कॉल आया और उससे मेरी 45 मिनट तक बात हुई। मैंने अपनी सारी प्रॉब्लम उन्हें बताई कि ये दिक्कत है और ये सब कुछ हुआ है, प्लीज़ आप इसका कोई भी सॉल्यूशन निकाल सकते हो तो प्लीज़ निकाल दो। बट उन्होंने 45 मिनट की बात में कोई भी एक पॉइंट ऐसा नहीं बोला कि वो मेरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए तैयार हैं, बल्कि उन्होंने तो मुझे ये और जाहिर कर दिया कि भैया वो कुछ भी कर सकते हैं। तो उनकी बातों से ही पता लग गया। अब एक छोटा सा चैनल एक बहुत बड़े चैनल से मुकाबला कर सकता है क्या? नहीं कर सकता यार, क्योंकि वो बहुत सारे, मतलब उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं भाई। वो स्ट्राइक मार सकते हैं, कॉपीराइट स्ट्राइक मार सकते हैं, मेरा चैनल बंद करवा सकते हैं। तो मुझे अब क्या करना चाहिए? कुछ नहीं कर सकता मैं, समझ रहे हो आप बात को। मैं अगर वीडियो बनाऊंगा तो मेरा जो चैनल है, मेरी जो पाँच छः महीने की मेहनत है, वो एक सेकंड में तबाह करने का दम रखते हैं, क्योंकि वो बहुत बड़े यूट्यूबर हैं। अब नाम मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि इस नाम के चक्कर में इन्हें बहुत ही कलेश हो चुके हैं और अभी भी आगे कलेश हो जाएंगे, इसलिए मैं उसका नाम नहीं ले रहा हूँ। आप समझदार हो, आप समझ सकते हो। सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। रात को 45 मिनट तक मेरे एक बहुत ही बड़े यूट्यूबर के मैनेजर से बात हुई और उस 45 मिनट में कोई भी सोल्यूशन नहीं निकला। और जब मैं यहाँ पर आ रहा था आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए, ताकि मैं आप लोगों को वो सारी बातें और सब कुछ बता सकूँ, उनके जो पॉइंट्स थे वो भी बता सकूँ और जो मेरे पॉइंट्स हैं मैं वो भी बता सकूँ, ताकि किसी को भी ये ना लगे कि मैं अपनी तरफ से सिर्फ सारी चीज़ें बोल रहा हूँ, उनकी तरफ से मैंने कोई बातें नहीं उठाई या उन्होंने मुझसे मुझे समझाने की कोशिश नहीं की या मैंने उन्हें समझाने की कोशिश नहीं की। मैंने सारी बात बताने के लिए यहाँ पर वीडियो बनानी थी, बट आते आते हुआ कुछ ऐसा कि मेरे पास इंस्टाग्राम पे एक मैसेज आता है, कोई लॉयर थे, आ, वैसे तो खैर वो लग रहे थे कि मेरे कोई शुभचिंतक है, बट उनकी कुछ बातों से मुझे ऐसा रियलाइज़ हुआ कि कहीं वो उनके लॉयर तो नहीं है, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत सारी बातें बोली कि लीगल एक्शन ले सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। तो देखो यार, एक छोटा सा चैनल है हमारा, एक मिडिल क्लास फैमिली से मैं आता हूँ। अब मैं इतने बड़े चैनल के बंदे से लड़ तो सकता नहीं हूँ, तो अब क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते, बस मुंह बंद करके बैठ सकते हैं। और यही अब तक होता आया है। जितने भी छोटे यूट्यूबर्स हैं ना, उनका क्रेडिट बड़े यूट्यूबर्स ले जाते हैं। ये तो उसी तरीके से हो गया ना कि रोड बनाया किसी और ने और नाम किसी और का हुआ। बट अब उसमें कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जिसके पास पैसा है, पावर है, फेम है, वो बहुत कुछ कर सकता है। और जिसके पास ये सब नहीं होता ना, वो कुछ नहीं कर सकता, चुपचाप मुंह बंद करके बैठ सकता है। और यही अब मेरे चैनल के साथ होने वाला है। अगर थोड़े दिन में मेरा चैनल बैन हो जाए, डिलीट हो जाए, या वीडियोस वगैरह सब हट जाए, हैक हो जाए, बहुत सारी चीज़ें अगर कुछ भी हो जाता है, तो आप समझ सकते हो कि ये किस वजह से हुआ है। मुझे डायरेक्टली बोलने की ज़रूरत नहीं है। बस मैं एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ कि अब इस टॉपिक पे कोई भी वीडियो नहीं आएगी। ये नहीं है कि मैं डर गया हूँ, मैं डरता तो किसी के बाप से भी नहीं हूँ, सिर्फ अपने बाप से डरता हूँ। बट भाई मैंने ना पाँच छः महीने मेहनत करी है और इस मेहनत की वजह से ही ना मैं लड़ रहा था कि एटलीस्ट कम से कम जो मेरा क्रेडिट है, जो मेरी गाड़ी को मैंने तोड़ फोड़ने की कोशिश करी है इतना दूर ले जाके, यार जाते तो बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे लोग वहाँ पर गए हैं, मुझसे पहले भी बहुत सारे लोग गए हैं, बट वीडियो मैंने पहले डाला, मैंने वीडियो बनाया, मैंने मेहनत करी, तो यार एटलीस्ट उसका फल तो मुझे मिलना चाहिए था। पाँच सेकंड की एक क्लिप के अंदर मेरा पूरा का पूरा क्रेडिट ले लिया, मेरी वीडियो को बिल्कुल ही मतलब ठंडे बस्ते में डाल दिया। अब लोगों को ये लगेगा कि मैं इमोशनली आपको सारी चीज़ें बोल रहा हूँ, तो भाई इमोशनली नहीं बोल रहा, मैं जो फील करता हूँ वही आपको बताता हूँ और वही आगे भी बताता रहूँगा। जो नॉर्मल वीडियोज़ है वो आती रहेगी, बट इस टॉपिक पर अब कोई वीडियो नहीं आएगी क्योंकि मुझे मेरे चैनल से बहुत प्यार है, मैंने बहुत मेहनत करी है और बहुत मुश्किल से मैंने इतने जो सब्सक्राइबर्स का प्यार पाया ना, बहुत मुश्किल से पाया भाई। और मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं ना, मुझे जान से ज़्यादा प्यारे हैं, मैं नहीं चाहता उन्हें खोना, क्योंकि मुझे पता है चैनल अगर एक बार गया ना तो मैं उसे दोबारा उस लेवल पे नहीं ले आ सकता जिस लेवल पे आज मैं हूँ। भले ही छोटा है पर जो भी है हम लोगों ने मिलकर बनाया है। तो बस इस वीडियो को ज़्यादा नहीं खींचते, ये एक छोटी सी बात थी जो मुझे बोलनी थी, वो मैंने आपको बता दी है। अब मैं आपसे सिर्फ यही बोलना चाहूँगा कि इसको अब ज़्यादा मत खींचो। अगर आप वहाँ जाके कमेंट करोगे किसी की वीडियो के ऊपर तो वो मेरे खिलाफ़ कोई एक्शन लेंगे, मेरी वीडियो हटवा देंगे, मेरा चैनल बंद करवा देंगे, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा हम लोगों के लिए। तो इस टॉपिक को अब यहीं ख़त्म कर देते हैं, ज़्यादा खींच के कोई फ़ायदा भी नहीं है, क्योंकि एक छोटा यूट्यूबर जिसके नंबर ऑफ़ सब्सक्राइबर्स कम है ना, वो बड़े यूट्यूबर से पंगा नहीं ले सकता। और ये उन सब लोगों के लिए है जो जो छोटे यूट्यूबर्स है ना, समझ लो किसी बड़े यूट्यूबर से पंगा मत लो, नहीं तो जो ऑडियंस है ना वो भी उनको ये लगता है कि यार ये सिर्फ अपने चैनल पर व्यूज़ बढ़ाने के चक्कर में कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहा, बट उन्हें ये नहीं पता कि किसी ने मेहनत करी होती है भाई, और उसकी मेहनत का अगर उसे फल नहीं मिलता ना तो वो उसे बुरा लगता है और उसके अगेंस्ट वो वीडियो बनाता है, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है ना। अगर आप किसी से नॉर्मली मैसेज करोगे ना किसी बड़े यूट्यूबर को, वो आपका रिप्लाई भी नहीं देगा, आपको ऐसे इग्नोर मारेगा जैसे कि आप कुछ हो ही नहीं। बट जैसे ही आप वीडियो बनाते हो और उसको लगता है, बट मेरे सब्सक्राइबर्स ने बहुत सारे लोगों ने एक वीडियो पे जाके बहुत सारे कॉमेंट्स किए जिसकी वजह से आ, उनको उससे बात करनी पड़ी। ये बहुत बड़ी बात है। मैंने उनको मैसेज भी किए कि मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ और बहुत कुछ मैंने उनको बोला कि प्लीज़ प्लीज़ मुझसे बात करो और ये सब कुछ ख़त्म कर दो, मेरा क्रेडिट मुझे लेने दो। अब यार बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि इससे पहले भी तो बहुत गई हैं और वहाँ पर भी है, बिल्कुल है, वहाँ पे गई भी है, कोई मैटर नहीं करता। मैं ये नहीं कह रहा मेरी दुनिया की सबसे पहली पंच है, मैं खुद कह रहा हूँ वहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ गई है, बट मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि यार एटलीस्ट मैंने आपसे तो पहले ही वीडियो अपलोड किया है ना, आपसे तो पहले सब कुछ किया है ना। यूट्यूब पर और भी वीडियोज़ हैं बट वो मेरे बाद की हैं, पहले की कोई भी नहीं है। मेरे जाने के बाद बहुत सारे लोग गए हैं, वीडियो बनाई है, सब कुछ किया है, तो ठीक है, ये इतना बड़ा पॉइंट नहीं था। और मेरी बातों को बिल्कुल ही सिरे से निगार दिया गया, उसको अब इस तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है कि भैया मैं बेवकूफ़ हूँ <laughs> और मैं हूँ, मैं बहुत बड़ा बेवकूफ़ हूँ जो इस लाइन में आया। मैं अपना जो काम कर रहा था मुझे वही करना चाहिए था, क्योंकि यार ये जो इंडस्ट्री है ना, मतलब चाहे आप बॉलीवुड में चले जाओ, चाहे आप इंस्टाग्राम पे आ जाओ, चाहे आप यूट्यूब पे आ जाओ, छोटा जो बंदा होता है ना वो छोटा ही रहता है भाई, और ये उसके सब्सक्राइबर्स पे डिपेंड करता है। तो बस इस वीडियो को ज़्यादा खींच के फ़ायदा नहीं है, कोई हेट मत फैलाना, और मैं किसी के अगेंस्ट वीडियो नहीं बना रहा हूँ, मैं सिर्फ अपनी क्लैरिफिकेशन दे रहा हूँ जो भी कुछ हुआ है और जो भी कुछ आगे होगा मैं उसके लिए अब क्या कर सकता हूँ यार, कुछ नहीं कर सकता मैं। बस इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना। एक पंच और घूम रही है वहाँ पर, बहुत अच्छा लगता है इस गाड़ी को देख के। बस इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना। अभी के लिए बाय बाय।